हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, एसबीआई ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आज अनाउंस करे हैं और रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं। फ्रेंड्स, एज पर एक्सपेक्टेशंस थी कि एसबीआई जो अच्छे रिजल्ट पोस्ट करेगा, एक्सपेक्टेशन से भी रिजल्ट अच्छे आए हैं। आज की इस वीडियो में हम डिटेल में रिजल्ट को तो एनालाइज करेंगे ही, साथ में आपको बताने वाले हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो पीएसयू सेक्टर का तो नंबर एक बैंक है ही, प्रॉफिटेबिलिटी में एचडीएफसी बैंक के बाद ये नंबर दो बैंक है। फ्रेंड्स, बैंकिंग सेक्टर में वैसे भी एक बड़ा जो है रीरेटिंग देखने को मिल रही है, खासकर पीएसयू स्पेस में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ये स्टॉक क्यों बैंकिंग स्पेस का एक बड़ा multibagger 2022 में बन सकता है। फ्रेंड्स, स्टेट बैंक का जो रिजल्ट आए हैं वहाँ पे नेट प्रॉफिट पचासी सौ करोड़ के आसपास आया है। कंसोलिडेटेड बेसिस पे ये 9,555 करोड़ के आसपास है। ज़्यादातर एनालिस्ट के एक्सपेक्टेशन से प्रॉफिट ज़्यादा आया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है जो सबसे अच्छी जो कुछ पॉइंट्स मेरे को रिजल्ट में देखने को मिले हैं, हम आगे डिस्कस करेंगे। प्रॉफिटेबिलिटी जो बढ़ी है उसमें जो है प्रोविजनिंग जो है काफ़ी सुधर के आई है। बत्तीस परसेंट के आसपास वाई ऑन वाई डिक्लाइन देखने को मिली है। हालांकि प्रोविजनिंग जो है अभी भी काफ़ी ज़्यादा है, सात हज़ार करोड़ के आसपास है। जो नेट इंटरेस्ट इनकम है वो जो है लगभग तीस हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास आई है। छः बेसिस पॉइंट का इंप्रूवमेंट जो है नेट इंटरेस्ट मार्जिन में देखने को मिला है। एन I am तीन पॉइंट चार परसेंट, एस बी आई जैसे बड़े बैंक के लिए जो इतने कॉम्पिटेटिव इंटरेस्ट रेट पे काम करते हैं वो इनलाइन है। और यहाँ पर जो सिक्स बेसिस पॉइंट ये बढ़ के आई है ये स्ट्रीट के एक्सपेक्टेशंस के इनलाइन ही है। फ्रेंड्स, जो बेस्ट पार्ट मेरे को रिजल्ट में लगा है वो सबसे ज़्यादा ये कि एसबीआई का जो क्रेडिट पोर्टफोलियो है वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो ग्रोथ है वो रिटेल पोर्टफोलियो में देखने को मिल रही है। फ्रेंड्स, जो H D F C, I C I C I जैसे बैंक को जो इतनी ज़्यादा वैल्यूएशन मार्केट दे रही है उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि उनकी जो एसेट क्वालिटी इतनी स्ट्रांग है। और एसेट क्वालिटी स्ट्रांग होने का रीज़न ये है कि उनकी मेजॉरिटी ऑफ जो लोन बुक है वो रिटेल है, ज़्यादातर एक्सपोजर रिटेल को है। रिटेल लोन्स में क्या होता है, एक तो एनपीए रेशियो कम है, ऊपर से रिकवरी बहुत ज़्यादा है। पीएसयू बैंक्स में जो इनकी पीएसयू बैंक्स, ज़्यादातर पीएसयू बैंक्स जिनकी हालत इतनी ख़राब हुई है वो इस वजह से हुई थी कि इनका साठ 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 पैंसठ पैंसठ परसेंट जो लोन बुक है वो कॉरपोरेट को है। और कॉरपोरेट में अगर एक बड़ा लोन एनपीए हो गया तो वो पूरी बुक्स को ख़राब कर देता है। एक बड़ा लोन पाँच हज़ार करोड़ छः हज़ार करोड़ के जो बड़े लोन सब ख़राब होते हैं। और रिटेल में उसके उलट जो है एक तो एनपीए रेशियो कम है, ऊपर से रिकवरी बहुत ज़्यादा है। कॉर्पोरेट लोन में रिकवरी ना के बराबर है। तो यहाँ पर जो ग्रोथ है वो रिटेल लोन में देखने को मिली है, जो लगभग जो है वहाँ पर अगर देखा जाए तो ग्यारह बारह परसेंट के पास जो है होम लोन का पोर्टफोलियो इनका बढ़ा है और ओवरऑल जो रिटेल बुक है वो पंद्रह परसेंट के आसपास पड़ी है। एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे भी जो है काफ़ी अच्छे फिगर सामने आए हैं। साढ़े चार परसेंट के आसपास जो है इनका ग्रॉस एनपीए आया है 1.34% के आसपास नेट एनपीए है। नेट एनपीए में जिस तरह से एसबीआई सुधार कर रहा है, अमंग द पीएसयू बैंक तो सबसे स्ट्रांग एसेट क्वालिटी है ही। अगर प्राइवेट बैंक से भी कंपेयर करें फ्रेंड्स, तो एक आधे बैंक को हम छोड़ दें, टॉप के जो एक दो बैंक है, तो काफ़ी प्राइवेट बैंक से भी इनकी एसेट क्वालिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है आज की डेट में। और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बैंक का जो है लगभग 13.23% के आसपास आया है। और अगर हम जो है इसमें इस बार के रिजल्ट भी जोड़ दें, जो प्रॉफिट आया है वो भी जोड़ दें, वो साढ़े चौदह परसेंट के आसपास होता है। फ्रेंड्स, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो उस कैपिटल का रेशियो है जो रिस्क वेटेड एक्सपोजर है बैंक का, उसके सामने कितनी कैपिटल इनके पास है, वो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है, जिसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट 8% के आसपास होती है और 12-13% के आसपास का capital adequacy ratio banking point of view से काफ़ी अच्छा माना जाता है। एसबीआई जो है फ्रेंड्स, वो हर फ्रंट पे जो काम कर रहा है वो पूरी तरह से एक ऐसा बैंक बनने जा रहा है जो जिस तरह से प्राइवेट सेक्टर बैंक काम करते हैं। अमंग द पीएसयूज एसबीआई के आज की डेट में जो वर्किंग कल्चर है वो कॉर्पोरेट बैंक जैसे है, प्राइवेट बैंक जैसे है। रिटेल लोन में सबसे ज़्यादा सैंक्शनिंग एसबीआई के पास है आज के डेट में। आप कार लोन, होम लोन देख लीजिए, सबसे ज़्यादा ग्रोइंग पोर्टफोलियो है और वहाँ पर इनका सबसे ज़्यादा एक्सपोजर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को है, जो कि बिल्कुल सेफ लोन माने जाते हैं। फ्रेंड्स, एचडीएफसी जैसा बैंक जिसका लगभग प्रॉफिट 10,500 करोड़ के आसपास आया था, वो अपनी बुक वैल्यू के 4 गुना के आसपास ट्रेड कर रहा है और मार्केट कैपिटल 8.5 लाख करोड़ के आसपास है। एसबीआई का प्रॉफिट भी 8500 करोड़ के आसपास है और ये बुक वैल्यू का डेढ़ पौने दो गुना के आसपास ट्रेड कर रहा है। एचडीएफसी और एसबीआई की मैनेजमेंट में, वर्किंग कल्चर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, इसमें कोई डाउट नहीं है और डायरेक्टली दोनों का कोई कंपैरिजन नहीं बैठता है। पर फ्रेंड्स, फिर भी अगर एचडीएफसी जो है 4 के बुक वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है, तो मैं, मेरा मानना है कि एसबीआई की जो वर्क कल्चर अब बन चुकी है और जिस तरह से ये बैंक अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रहा है, यहाँ पर 2 से 2.5 गुना की बुक वैल्यू इसको मिलनी चाहिए। काफ़ी सारे ब्रोकरेज रिपोर्ट की भी 700 रुपये तक के टारगेट अब तो आने लगे हैं। जिस तरह से इस बैंक का रिटेल पोर्टफोलियो बढ़ रहा है और जिस तरह से जो है ये लगातार among the PSU banks market share को कैप्चर कर रहा है, यहाँ पर ये स्टॉक 2022 में फ्रेंड्स फर्दर रेटिंग देखने को मिल सकती है और यहाँ पर इसके वैल्यूएशन, इसकी बुक वैल्यू के जो है टू, टू पॉइंट टू एक्स के आसपास जा सकते हैं। इन रिजल्ट के बेस पे स्टॉक पॉजिटिव खुल सकता है। अभी 52 वीक के आसपास चल रहा है, हो सकता है नया 52 वीक हाई आपको एसबीआई में जल्दी देखने को मिले। पर अगर आप 1 से 1.5 साल का व्यू एसबीआई में बनाते हैं तो ये बैंकिंग सेक्टर में अमंग जो और इसके कॉम्पिटिटर हैं उनके सामने एक बड़ा रिटर्न आपको दे सकता है। बैंकिंग स्पेस में एक एसबीआई और एक आईसीआईसीआई बैंक हमें शुरू से बहुत ज़्यादा पसंद है। इंडियन बैंक को भी हमने अपने चैनल पर डिस्कस किया था। ये 3-4 स्टॉक फ्रेंड ऐसे हैं, एसबीआई, आईसीआईसीआई तो बहुत चल चुका है अब, पर इसके बाद भी वहाँ पर जो जिस तरह के वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है वो अट्रैक्टिव है। एसबीआई का भी जो, आईसीआईसीआई बैंक का भी जो फ्यूचर जो है वो काफ़ी ब्राइट है। फ्रेंड्स, बैंकिंग में अमंग द पीएसयू स्टॉक बहुत सस्ते हैं। ऐसे में एसबीआई जैसी हाई क्वालिटी का स्टॉक जिसकी प्रॉफिटेबिलिटी जो है हमने पहले भी आपको डिस्कस किया था कि एसबीआई अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें, नॉट अमंग द बैंक, सारी लिस्टेड कंपनी में, इंडिया की लिस्टेड और नॉन लिस्टेड कंपनी में टॉप फाइव कंपनीज में आता है प्रॉफिटेबिलिटी वाइज। ये तीन चार कंपनी ही ऐसी हैं, रिलायंस, टीसीएस वगैरह, जिनका प्रॉफिट जो है तीस हज़ार करोड़ से ऊपर चला जाएगा एनुअल प्रॉफिट, और एसबीआई उनमें से एक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इसको वॉच लिस्ट में रखिए, मार्केट ख़राब हो एक्यूमुलेट करके एक से डेढ़ साल के नज़रिए से खरीदिए, एक बड़ा रिटर्न आपको एसबीआई को देखने में मिल सकता है। रिस्क रिवॉर्ड बहुत फेवर में है और ये बैंकिंग सेक्टर का पीएसयू में तो नंबर वन है ही, एसेट क्वालिटी में भी आने वाले टाइम में एचडीएफसी के बाद सबसे as a strong bank emerge होने की ताकत रखता है। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने चैनल ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.